नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Vikram Ayurveda YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहा हूं जिस औषधि का नाम है पाषाण भेद। इसे पाषाण भेद, पत्थर चट्टा या फिर पत्थर चूर के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। और ये जो पौधा है जिसे आप गमले में लगाते हैं ना, यह गमलों में उगा हुआ पौधा एक नहीं अनेक बीमारियों को दूर करने की ताकत रखता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके किडनी में कोई इन्फेक्शन है, किडनी में कोई स्टोन है, या फिर अगर आपके पेशाब की थैली में आपको पथरी हो गई है, पेशाब रुक रुक के आता है, पेशाब में दर्द और जलन हो रही है, या फिर आपका पेशाब में सूजन आ गई है, तो इसमें ये जो पत्थर चट्टा है ना, ये बहुत ही अच्छा काम करता है। अगर आपके किडनी और पेशाब की थैली में अगर छः से सात एम एम या फिर दस एम एम तक की पथरी हो गई है, तो फिर इस औषधि का पौधे का प्रयोग करके कैसे पथरी को किल करेंगे, कैसे पथरी को बिना ऑपरेशन ठीक करेंगे, वह इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जो पौधा है ना, ये छोटा सा पौधा छोटे से गमले में भी लग जाता है और इसको लगाने के लिए कुछ नहीं करना। इसकी जो पत्ती है ना, सिंपल से इन पत्तियों को तोड़ लीजिए और तोड़ने के बाद कहीं पर भी अगर आप ज़मीन में लगा देंगे तो वहाँ से नया पौधा उत्पन्न हो जाता है। या फिर जहाँ पर भी इसके पौधे लगे होते हैं, अगर अपने आप टूट करके ये पत्ती नीचे गिर जाती है और उसमें थोड़ा मिट्टी या पानी का संपर्क हो जाए तो वहाँ से भी नया पौधा हो जाता है। ये बहुत ही जल्दी लगने वाला पौधा है, तो इसकी एक पत्ती लीजिए और इसे लगा करके पौधा तैयार कर लीजिए। अब देखिए दोस्तों, इसे कैसे सेवन करना है पथरी को दूर करने के लिए, आइए बता देते हैं। तो जिनको भी पथरी की समस्या है, किडनी में स्टोन है, किडनी में दर्द हो रहा है या फिर किडनी में कोई इन्फेक्शन हो गया है, तो इसके लिए आप देखिए, अगर किडनी में पथरी है तो इसके चार पत्ते रोज़ाना सुबह खाली पेट चबा लिया करें। ऐसा रेगुलर एक महीने करिएगा, पालक और टमाटर से परहेज करेंगे तो 10 एम एम की पथरी बगैर ऑपरेशन ठीक हो जाएगी। और इसके साथ ही साथ जिनकी पथरी में दर्द है, किडनी में पथरी के कारण, वो भी ठीक हो जाएगा। और जिनकी किडनी में इन्फेक्शन है, किसी भी कारण से अगर इन्फेक्शन है, तो इसके लिए आपको ये लेना है पाषाण भेद की जड़ें या फिर इसके सूखे हुए पत्तों को लीजिए, बराबर की मात्रा में गोखरू छोटे लीजिए और साथ में लीजिए कुल्थी की दाल। सौ सौ ग्राम तीनों को लेकर के अगर रोज़ाना एक गिलास पानी में एक चम्मच डाल करके बॉयल कीजिए और खाली पेट पीते हैं, तो ऐसा करने से एक महीने में किडनी का जो इन्फेक्शन है वो ठीक होता है। इसके साथ ही साथ जिनको किडनी में बहुत ज़्यादा, जिनको बाथरूम करते समय दर्द होता हो, जलन होता हो या फिर बाथरूम रुक रुक के आती हो, ऐसे में आप इसको गोखरू, धनिया और ये पत्थर चट्टा की सूखी हुई पत्तियाँ, इनको 100-100 ग्राम लेकर के और इनका क्वाथ बना करके अगर खाली पेट सुबह और खाली पेट शाम को अगर पीते हैं तो ये आपके सभी प्रकार के मूत्रकृच्छ संबंधी समस्याओं को दूर करता है। और जिनके पेशाब में थैली में जिनके पथरी हो गई है उसमें भी अगर आप पुनर्नवा और कुल्थी की दाल, पत्थर चट्टा और वरुण की छाल, ये अगर लेकर के आप इसका चूरन फॉर्म में कर सकते हैं, या फिर इनकी आप किसा एक एक किलो लीजिए और इनको घन सत्व तैयार करके घन बटियाँ बनाइए ढाई ढाई सौ एम जी की, और अगर दो गोली सुबह दो गोली शाम सेवन करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके किडनी स्टोन और मूत्राशय का स्टोन, मूत्रकृच्छ की समस्या और किडनी की कोई भी गंभीर समस्या हो उससे यह पत्थर चट्टा छुटकारा दिला देता है।